नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand सरकार ने मनरेगा मजदूरों के खाते में डाले 350 करोड़। Jharkhand के हेमंत सरकार ने मनरेगा मजदूरों की बकाया मजदूरी भुगतान के लिए 350 करोड़ रुपए उनके खाते में डाल दिए हैं। इससे अब मनरेगा मजदूरों को कोई परेशानी नहीं होगी और समय पर उन्हें उनका मजदूरी मिल जाएगा। इस संबंध में मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी ने बताया कि राज्य सरकार की कोशिश है कि कोरोना काल में मनरेगा मजदूर परेशान न रहें। केंद्र सरकार ने मनरेगा मजदूर की मजदूरी एक सौ चौरानवे रुपये से बढ़ाकर एक सौ अंठानवे रुपये कर दी है। इसके बाद Jharkhand सरकार ने मनरेगा मजदूरों को राज्य सरकार के मद से सत्ताईस रुपये और बढ़ाकर दो सौ पच्चीस रुपये भुगतान कर रही है। Jharkhand मौसम केंद्र से मिली जानकारी के मुताबिक 28 और 29 अगस्त को राज्य के विभिन्न इलाके में मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। अभी मानसून टर्फ लाइन Jharkhand में गिरिडीह से होकर गुजर रहा है। इसके असर से भी कहीं हल्के से मध्य दर्ज की और कुछ स्थान पर भारी बारिश होगी। बता दें, बरसने वाले बादल बनने की वजह से शनिवार को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में धनबाद, गिरिडीह, देवघर और संथाल परगना के दुमका, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़, साहेबगंज के कई इलाकों में भारी बारिश की आशंका है। साथ ही रविवार को उत्तर पश्चिमी भाग के डाल्टनगंज, गढ़वा, चतरा, लातेहार के अलावा लोहरदगा और कोडरमा में कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है। निवेशकों के लिए तैयार है Jharkhand, सीएम हेमंत। शुक्रवार को नई दिल्ली में इमर्जिंग Jharkhand के तहत निवेशकों को आकर्षित करने के उद्देश्य से Jharkhand के सीएम हेमंत सोरेन उद्योगपतियों से मिले। इस दौरान उन्होंने कहा कि Jharkhand निवेशकों के लिए तैयार है। आपके आने से यहाँ के लोगों को आगे बढ़ने का मौका भी मिलेगा। बता दें, निवेशक सम्मेलन के पहले दिन निवेशकों को Jharkhand आने के लिए आमंत्रित किया गया। नई दिल्ली के होटल ताज में आयोजित कार्यक्रम में सीएम श्री सोरेन ने देश की प्रमुख वाहन निर्माता company Tata Motors, Honda, Maruti Suzuki, Honda Motors समेत अन्य कंपनियों के साथ राउंड टेबल मीटिंग की। बैठक में राज्य सरकार द्वारा बनाई गई ई व्हीकल नीति के प्रारूप को भी उद्योगियों के समक्ष रखा गया। आदिवासियों के मुद्दे को लेकर 7 सितंबर को बनाई जाएगी मानव श्रृंखला। आदिवासियों की तीन सूत्री मुद्दे को लेकर 7 सितंबर को पूरे राज्य में मानव श्रृंखला बनाई जाएगी। यह निर्णय संयुक्त आदिवासी संगठनों ने की बैठक में शुक्रवार को लिया है। बता दें, जय आदिवासी केंद्रीय परिषद की महिला मोर्चा अध्यक्ष निरंजना हेरेंज ने कहा कि राज्यवासियों से अपील है कि 7 सितंबर को अपने गांव, घर, गली, टोला, मोहल्ला, कस्बा, प्रखंड, पंचायत से निकलकर सड़कों पर तख्ती, बैनर, पोस्टर के साथ सुबह 9 बजे से दोपहर 12 बजे तक शांतिपूर्ण प्रदर्शन करें। उन्होंने बताया कि मानव श्रृंखला के माध्यम से सीएनटी एक्ट में थाना क्षेत्र की बाध्यता को अविलंब समाप्त करने, आदिवासियों के जाति प्रमाण पत्र बनाने में विसंगतियों को दूर कर सरलीकरण करने व आदिवासी महिला पुरुष द्वारा गैर आदिवासी विवाह करने पर एसटी का लाभ देने बंद करने की मांग की जाएगी।
हेमंत सरकार की इन्वेस्टर समिट सिर्फ छलावा, बीजेपी। बीजेपी ने हेमंत सरकार द्वारा दिल्ली में आयोजित इन्वेस्टर समिट को बड़ा छलावा करार दिया है। प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि राज्य सरकार अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए सिर्फ गोल पोस्ट बदलकर ध्यान बांटने की कोशिश कर रही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने प्रतिपक्ष के नेता की हैसियत से बाहर से बड़े औद्योगिक घरानों को बुलाने का विरोध किया था, लेकिन सत्ता में आते ही उनका नजरिया बदल गया। देवघर बाबा मंदिर रविवार तक नहीं खुला तो सोमवार से देवघर बंद। आम लोगों के लिए बाबा मंदिर नहीं खुलने से शुक्रवार को तीर्थ पुरोहितों व दुकानदारों का सब्र का बंध टूट गया। बता दें, पुरोहितों ने मंदिर के द्वार पर धरना प्रदर्शन किया तो स्थानीय दुकानदारों ने टावर चौक पर सड़क जाम कर मंदिर को जल्द से जल्द खुलाने की मांग की। बता दें, पुरोहितों ने पंडा धर्मरक्षिणी सभा के महामंत्री कार्तिक नाथ ठाकुर के नेतृत्व में मंदिर के पूरब द्वार व सिंह द्वार पर सांकेतिक धरना प्रदर्शन किया। सुबह करीब 10 बजे से शुरू हुए धरना में 500 की संख्या में पुरोहित समाज के लोग शामिल हुए। बता दें, सरकार के रवैया का विरोध करते हुए मंदिर आसपास के दुकानदारों ने स्वतः दुकानों को बंद कर धरना स्थल पर पहुंचे व समर्थन दिया। सभी एक स्वर में कहा कि जब तक मंदिर बंद रहेगा तब तक देवघर बंद रहेंगे। धनबाद में ट्रैफिक व्यवस्था होगी दुरुस्त। धनबाद में यातायात व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए नई कवायद शुरू हुई है। ट्रैफिक मॉनिटरिंग टीम गठित की गई है। साथ ही ऑटो का स्टॉप पेज तय करने तथा यात्री व मालवाहक वाहनों के लिए नया रूट तय किया जाएगा। बता दें, रांची जमशेदपुर की तरफ से आने वाली यात्री बसों व मालवाहक वाहनें नई व्यवस्था के तहत चलेंगी। ट्रैफिक मूवमेंट पर नजर रखने के लिए ड्रोन कैमरा का सहारा लिया जाएगा। यह निर्णय शुक्रवार को उपायुक्त संदीप सिंह की अध्यक्षता में समाहरणालय में ट्रैफिक समस्या पर हुई बैठक में लिया गया। Jharkhand में नेतरहाट व मॉडल स्कूल समेत कई परीक्षा लेने की तैयारी में जैक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल द्वारा 15 सितंबर तक नेतरहाट व मॉडल स्कूल समेत करीब आधा दर्जन परीक्षा लेने की तैयारी की जा रही है। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा परीक्षा की अनुमति मिल गई है। 31 अगस्त तक परीक्षा की तारीख की घोषणा की जा सकती है। बता दें, पहले आकांक्षा 40 मॉडल स्कूल व आवासीय विद्यालय नामांकन प्रवेश परीक्षा ली जाएगी। केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान में इक्यावन पदों पर होगी नियुक्ति। केंद्रीय मनोचिकित्सा संस्थान में इक्यावन पदों पर नियुक्ति के लिए योग्य उम्मीदवारों से 21 सितंबर तक आवेदन मांगे गए हैं। आवेदन सीआईपी के वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन जमा होंगे। Jharkhand में 21 नए केस मिले हैं, जो रांची से 14, बोकारो से 2, खूंटी से 1, चतरा से 1, जामताड़ा से 2, साहिबगंज से 1 मिले हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 146 है। भारत में छियालीस हज़ार सात सौ अंठानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख तिरपन हज़ार छः सौ इकतालीस है।
Jharkhand में अफीम की खेती पर लगेगा रोक, गृह मंत्रालय ने एक माह में मांगा स्कीम का प्लान। Jharkhand सहित देश के 12 राज्यों में अफीम की अवैध खेती पर रोक लगाने की कवायद शुरू हो गई है। गुरुवार को केंद्रीय गृह मंत्रालय के एडिशनल सेक्रेटरी पीयूष गोयल, संयुक्त सचिव सुनील वर्णवाला व कृषि विभाग के अधिकारियों ने Jharkhand, बिहार, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश, मणिपुर, तेलंगाना व आंध्र प्रदेश सहित अन्य राज्यों के पुलिस पदाधिकारियों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बैठक की। इस दौरान अधिकारियों ने कहा कि रैयती जमीन पर अफीम की खेती को पुलिस नष्ट कर रैयतों पर प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई करती है। एचईसी में कर्मचारी नहीं ले जा पाएंगे स्मार्टफोन। आए दिन हो रही चोरी की घटनाओं और कम हो रहे उत्पादन को लेकर एचईसी प्रबंधन चिंतित है। ऐसे में प्रबंधन ने चोरी की घटनाएं रोकने और उत्पादन को बढ़ाने के लिए एक प्रस्ताव तैयार किया है। बता दें, इस प्रस्ताव के लागू हो जाने के बाद एचईसी के तीनों प्लांटों और मुख्यालय में कोई भी कर्मचारी स्मार्टफोन लेकर प्रवेश नहीं कर पाएगा। प्रस्ताव को लागू करने को लेकर प्रबंधन ने सभी श्रमिक संगठनों के साथ वार्ता भी शुरू कर दी है। दूध में एक रुपये प्रति लीटर मिलेगी सब्सिडी। Jharkhand के पशुपालकों के लिए अच्छी खबर है। बता दें, Jharkhand सरकार दूध के लिए अब एक रुपये प्रति लीटर सब्सिडी देगी। यह राशि Jharkhand मिल्क फेडरेशन के माध्यम से किसानों के खाते में भेजे जाएंगे। वैसे पशुपालक जो फेडरेशन को दूध देते हैं उन्हें इसका फायदा मिलेगा। बता दें, सोमवार को रांची में आयोजित कार्यक्रम में मंत्री बादल पत्रलेख इस योजना की शुरुआत करेंगे। वहीं दुग्ध किसानों को एक रुपये प्रति लीटर सब्सिडी की राशि वर्तमान में मिल रहे मूल्य के अतिरिक्त होगा। मकसद यह है कि अधिक से अधिक किसान पशुपालकों से जुड़ सके। 2026 तक 5000 मेगावाट सौर ऊर्जा का होगा उत्पादन। Jharkhand में वर्ष 2026 तक 5000 मेगावाट सौर ऊर्जा का उत्पादन होगा। बता दें, इसकी लक्ष्य के साथ Jharkhand सरकार काम कर रही है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर जेरेडा द्वारा सौर ऊर्जा नीति 2021 का प्रस्ताव तैयार किया गया है, जिसे मुख्यमंत्री की मंजूरी के लिए भेज दिया गया है। प्रस्ताव में सरकार ने 2026 तक राज्य के विभिन्न हिस्सों में 5000 मेगावाट सोलर पावर प्लांट लगाने का उद्देश्य रखा है। कोरोना काल में 1131 बच्चे Jharkhand में हुए अनाथ, सरकार कर रही देखभाल। कोरोना से हुई मौत की वजह से Jharkhand के 1131 बच्चे अनाथ हुए हैं। अनाथ हुए बच्चों को राज्य सरकार आर्थिक सहायता दे रही है। स्कूल में पढ़ रहे अनाथ बच्चों की फीस माफ करने के लिए संबंधित जिला के उपायुक्तों को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं। बता दें, सुप्रीम कोर्ट में चल रहे मामले में दाखिल शपथ पत्र में राज्य सरकार ने इन तथ्यों का उल्लेख किया है। गिरिडीह में पारसनाथ मंदिर बनेगा आकर्षण का केंद्र। Jharkhand में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने को लेकर राज्य सरकार गंभीर है। इसी सिलसिले में इन दिनों राज्य के पर्यटन, खेल, कला, संस्कृति, खेलकूद व युवा कल्याण विभाग के सचिव अमिताभ कौशल विभिन्न पर्यटन क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं। बता दें, गुरुवार को गिरिडीह स्थित पारसनाथ पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने कहा कि विश्व प्रसिद्ध पारसनाथ मंदिर पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र बनेगा।
Jharkhand में 500 करोड़ का निवेश करेगी डालमिया सीमेंट। डालमिया सीमेंट राज्य में 500 करोड़ का निवेश करेगी। बता दें, समझौते पर हस्ताक्षर शनिवार को होगा। इस बीच नई दिल्ली में शुक्रवार को दो दिवसीय इन्वेस्टर समिट की शुरुआत हुई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस मौके पर शीर्ष उद्योग घरानों के प्रतिनिधियों से मुलाकात की। उन्होंने निवेशकों को संबोधित करते हुए कहा कि Jharkhand असीम संभावनाओं और प्रतिभाशाली मानव संसाधन से संपन्न राज्य है। यहाँ की आबादी का एक बड़ा हिस्सा अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति समुदाय का है। अगर उद्यमी साथ इन समुदायों के लिए रोजगार में प्रावधान करते हैं तो सरकार नीति में अन्य प्रोत्साहन का भी समावेश करेगी। पारा शिक्षकों की नियमावली का प्रारूप तैयार, सात दिनों में कमेटी सौंपेगी रिपोर्ट। पारा शिक्षकों को बिहार की तर्ज पर नियोजित करने को लेकर लागू होने वाली सेवा शर्त नियमावली के प्रारूप को अंतिम रूप दिया जा रहा है। इसके लिए गठित कमेटी अगले सप्ताह विभागीय मंत्री जगरनाथ महतो को नियमावली का प्रारूप सौंपेगी। हालांकि इस कमेटी को 25 अगस्त को ही नियमावली का प्रारूप मंत्री को सौंपना था। बता दें, Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद के तत्कालीन राज्य परियोजना निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया का हस्तांतरण परिवहन आयुक्त के पद पर हो गया है। अब इस नई राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमारी पासी की अध्यक्षता में नियमावली के प्रारूप को अंतिम रूप दिया जा रहा है। कक्षा एक से बारह तक सिलेबस में कटौती को लेकर बैठक। राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से बारह तक सिलेबस में कटौती को लेकर बैठक का दौर जारी है। बता दें, शुक्रवार को भी Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद में इसे लेकर बैठक हुई। शनिवार को भी इसे लेकर बैठक बुलाई गई है, जिसमें संशोधित सिलेबस को अंतिम रूप दिए जाने की उम्मीद है। बता दें कि कोरोना संक्रमण के कारण स्कूलों के बंद रहने की स्थिति में सिलेबस में लगभग 25 प्रतिशत कटौती की तैयारी चल रही है। पिछले साल भी सिलेबस में 35 से 40 प्रतिशत की कटौती की गई थी। बिरसा हरित ग्राम योजना लक्ष्य से छियासठ प्रतिशत पीछे। बारिश खत्म होने को है और अब तक चौंतीस प्रतिशत ही पौधारोपण कार्य प्रखंडों में हुआ है। बता दें, बिरसा हरित ग्राम योजना के तहत रांची जिला के विभिन्न प्रखंडों में फलदार वृक्ष के लिए पौधारोपण किया जा रहा है, लेकिन अगस्त महीने में अब तक एक लाख अस्सी हज़ार एक सौ बहत्तर पौधे के बदले बासठ हज़ार एक सौ इकतीस ही लगाए गए हैं। राज्यपाल रमेश बैस परिवार के साथ पहुंचे पतरातू लेक रिजॉर्ट। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस शुक्रवार को अपने स्वजनों के साथ पतरातू लेक रिजॉर्ट पहुंचे। लेक रिजॉर्ट आने से पूर्व पतरातू रांची पिठोरिया घाटी के मनोरम वादियों का भरपूर आनंद उठाया। बता दें, लेक रिजॉर्ट पहुंचने के बाद रामगढ़ उपायुक्त माधवी मिश्रा, एसपी प्रभात कुमार समेत जिले के अन्य अधिकारियों द्वारा पुष्प गुच्छा देकर राज्यपाल का स्वागत किया गया।
रांची में सितंबर से डोर टू डोर कचरा उठाव। राजधानी रांची में डोर टू डोर कचरा उठाव की ऑनलाइन निगरानी सितंबर से हो जाएगी। आपके दरवाजे प्रतिदिन कचरा उठाव की गाड़ी पहुंचेगी। कचरा उठाव करने वाले सुपरवाइजर रांची नगर निगम में लगे सर्वर से जान सकेंगे कि किस घर में गाड़ी नहीं पहुंची। ऐसे में आम लोगों को सहूलियत मिलेगी। बता दें, कर्मचारी कोई गलत दावा नहीं कर सकेंगे। कचरा उठाव करने वाले लोगों को रोजाना राजधानी के सभी मोहल्लों में घर घर में जाना पड़ेगा। रिम्स के मेडिकल विभाग में 250 बेड में 100 पर सर्पदंश से पीड़ित भर्ती। रिम्स में सांप काटने के सबसे अधिक मामले आए हैं। यहाँ मेडिसिन विभाग में करीब 250 बेड उपलब्ध हैं, जिसमें से अधिकतर बेड पर सर्पदंश के मरीज भर्ती हैं। बता दें, मेडिसिन विभाग के डॉक्टर सीबी शर्मा बताते हैं कि कुछ दिनों से सांप काटने के मामले बढ़े हैं। अधिकतर मरीजों को यहाँ भर्ती कर उन्हें एंटी स्नैक वेनम व अन्य दवाई दी जा रही है। उन्होंने बताया कि पिछले साल की तुलना में इस बार 25 प्रतिशत तक सांप काटने के मरीज बढ़े हैं। धन्यवाद।